15 नवंबर 2023, ये सिर्फ डेट नहीं दोस्तों, ये इतिहास होने वाला है। भारत न्यूजीलैंड को हराएगा तो दोस्तों ये डेट भी इतिहास बन जाएगी। 2019 में जब हम न्यूजीलैंड से हारे थे तो वो डेट भी हम भूले नहीं थे। 2019 की वो हार जो न्यूजीलैंड ने हमें दी थी, आज तक हम उसको भूले नहीं है, क्योंकि उस वर्ल्ड कप में 2019 में हम आराम से वर्ल्ड कप जीत सकते थे और धोनी के नेतृत्व में हम दूसरी बार ओडीआई का वर्ल्ड कप जीत सकते थे। बस न्यूजीलैंड की वजह से ही हम semifinal में हार गए। उस दिन दोस्तों जडेजा अकेले ही बैटिंग करता रहा, अगर और किसी का साथ मिल जाता तो भारत वर्ल्ड कप जीत जाती, फाइनल तक तो पहुंच ही जाती। 2019 के ही जैसे ठीक 2023 में भारत और न्यूजीलैंड का semifinal खेला जाएगा। अब दोस्तों न्यूजीलैंड के साथ बार बार ऐसा होता है कि बारिश की वजह से न्यूजीलैंड को हार का सामना करना पड़ता है। बारिश की वजह से पूरा गेम चेंज हो जाता है, जो उनकी अच्छी खासी लय होती है वो बिगड़ जाती है। लेकिन दोस्तों अगर semifinal में भी बारिश आ गई तो क्या होगा, बताएंगे आपको पूरी वीडियो विस्तार से। उससे पहले कमेंट में बताना कि दोस्तों आपको viratkohli की बैटिंग ज़्यादा खतरनाक लगती है या फिर केन विलियमसन की। अब भाइयों अगर न्यूजीलैंड और इंडिया के मैच में बारिश आती है तो इस केस में एम्पायर ये पूरी कोशिश करेंगे कि मैच उसी दिन ख़त्म हो जाए, मतलब 2 घंटे आगे बढ़ा लेंगे, 3 घंटे आगे बढ़ाएंगे ताकि मैच उसी दिन ख़त्म हो और किसी टीम का भी नुकसान ना हो। लेकिन अगर बारिश कंटिन्यूसली होती रही, उसमें एम्पायर भी कुछ नहीं कर सकते, तो वो मैच रिजर्व डे के दिन रखा जाएगा। और कमाल की बात तो ये है, अगर रिजर्व डे के दिन भी बारिश हो गई तो भी एम्पायर यही चाहेंगे कि रिजर्व डे के दिन पूरा मैच हो जाए, मतलब उस दिन भी 2 घंटे आगे बढ़ाएंगे, 3 घंटे आगे बढ़ाएंगे। लेकिन अगर बारिश का ये आलम ये रहा कि रिजर्व डे के दिन भी पूरे दिन बारिश ही होती रही तो उसके बाद दोस्तों भारत को जीता करार दे दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, ये आईसीसी का नया नियम आया है। जिस टीम के होंगे ज़्यादा पॉइंट्स वही टीम जीती मानी जाएगी। इससे पहले ऐसा नहीं था। अक्सर बारिश की वजह से पूरी टीम का लय खराब हो जाती थी, जिसकी वजह से दूसरी टीम को फ़ायदा हो जाता था। लेकिन अब दोस्तों ऐसा नहीं है। अब अगर दोनों दिन बारिश होती है, रिजर्व डे के दिन भी बारिश हो जाती है, तो जिस टीम के जब सबसे ज़्यादा पॉइंट होंगे वही टीम जीती घोषित की जाएगी। ये आईसीसी का नया नियम है और इस नियम का सबसे बड़ा फ़ायदा भारत को ही मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों भारत का पॉइंट सबसे ज़्यादा है, भारत की टक्कर में ऐसी कोई भी टीम नहीं है। क्यों? क्योंकि भारत 9 के 9 मैच जीता है, एक भी मैच नहीं हारा, और जो भी 9 मैच जीता है वो एक तरफा जीता है। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे बड़ी बात है। ऐसे नहीं कि किसी भी टीम के साथ टक्कर का मैच हुआ हो, भाई साहब टक्कर का मैच भी नहीं हुआ और एक तरफा जीता। ये भारत के लिए अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन दोस्तों ये लोग याद नहीं रखते, आने वाले समय में ऐसा कोई भी याद नहीं रखेगा। याद तभी रखा जाएगा जब भारत semifinal और फाइनल जीत जाए, क्योंकि दोस्तों छोटे मोटे मैच को लोग अक्सर भूल जाते हैं। इसलिए अगर भारत semifinal और फाइनल जीत जाए तो 2023 की मिसाल आने वाले सालों में सब देंगे, क्योंकि भारत इसमें एक भी मैच नहीं हारा और सारे मैच एक तरफा जीता। और दोस्तों हम तो यही चाहते हैं कि semifinal में भी ऐसा ही हो, न्यूजीलैंड को भारत एक तरफा तरीके से हराए, चाहे पहले बैटिंग आए तो 400 रन ठोक दे और पहले बॉलिंग आए तो 200 पे ही आउट कर दे।
ताकि एक तरफा जीतो भारत की। मेरे भाइयों, आपको याद होगा कि जब 2019 में न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का फाइनल हो रहा था तो उसके बाद उनका मैच टाई हो गया था। टाई ओवर के बाद, टाई मैच के बाद सुपर ओवर हुआ, सुपर ओवर भी टाई हो गया और उसके बाद इंग्लैंड को जीता हुआ घोषित कर दिया। क्यों? क्योंकि इंग्लैंड ने ज़्यादा बाउंड्रीज मारी थी। इस नियम के ना सर थे ना पैर। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब अगर फाइनल मैच टाई होता है तो सुपर ओवर होगा, जी बिल्कुल अभी भी होगा, लेकिन उसके बाद जिसकी ज़्यादा बाउंड्री है उसको जीता घोषित नहीं किया जाएगा, फिर से सुपर होगा, सुपर ओवर होगा। और सुपर ओवर भी ड्रॉ हो गया तो फिर से सुपर ओवर होगा। मतलब सुपर ओवर में सुपर ओवर होते जाएंगे जब तक रिजल्ट ना आ जाए। और ये सबसे अच्छा नियम है, क्योंकि ये तो बेवकूफ़ वाला नियम हो गया कि जिसकी बाउंड्री वो जीता। भाई कोई दो रन लेके भी तो जीत सकता है, किसी ने एक चौका मार दिया दूसरी बॉल खा दी, और दूसरी टीम ने एक भी चौका नहीं मारा लेकिन दो बॉल में दो रन ले लिए, तो भाई साहब दोनों टीम के चार रन तो हो गए ना। अब ये कौन सा लॉजिक हुआ कि इसने चौका मार दिया तो इसको जीता घोषित कर दो। इसलिए दोस्तों ये बेवकूफ़ वाला नियम था, इसको हटना चाहिए था। बात सही लगी चलो सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।